हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ ओरूप और आप देख रहे हैं एभाराट यूट्यूब चैनल इस वीडियो पे मैं एक फ्लास्क का ड्रॉइंग बनाऊंगा तो आप इस चैनल पे अगर नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन पे क्लिक करने के बाद अल पे क्लिक कीजिए ताकि और नोटिफिकेशन्स आपको जल्द से जल्द मिल जाए तो मैं यहाँ पे अभी एक एच भी पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूं जो कि मैं ड्रॉइंग के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं आप देख सकते हैं और यहाँ पे यह ज्यादा डार्क नहीं और लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हैं एक नॉन डास्ट इरेजर है तो मैं यहाँ पे नॉन डास्ट इरेजर इस्तेमाल कर रहा हूं और एक एच भी पेंसिल से ड्रॉ कर रहा हूं अब इस पोर्शन पर थोड़ा डार्क कर दिया और आप पेज को घुमा के ऐसे करके आप आसानी से इस सेट को कर सकते हैं मैं इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि वीडियो ज्यादा लंबा ना हो जाए तो आप समझ सकते हैं कि कैसे इसको किया जाता है मैं बस एक सिंपिल सा लाइट पेंसिल आप 6B या फिर HB पेंसिल ले सकते हैं और लेके आप इस सेडिंग को कर सकते हैं तो पहले पूरा जो फ्लास्क है उस पे मैं टोटाली पेंसिल लेके सेड कर दिया और उसके बाद मैं इरेजर यूस करूंगा इसको थोड़ा लाइट करने के लिए अभी मैं टीशू पेपर इस्तेमाल कर रहा हूँ इसको थोड़ा स्मूद करने के लिए और इसके पहले भी मैं बहुत सारे स्टील लाइप इस चैनल पे पोस्ट किया हूँ तो आप उसको जाके भी देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नॉलेज आपको हो जाएंगे और यह सिक्स भी फेंसिल से और भी थोड़ा डार्क कर रहा हूँ मैं यहाँ पे एक लाइन बना दिया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को और शेयर कीजिए आपके दोस्तों के साथ तो इस साइड पे भी मैं सिक्स भी पेंसिल से सेड कर रहा हूँ अभी मैं नॉन डास्ट इरेजर इस्तेमाल करके इसको थोड़ा हाइलाइट कर रहा हूँ आप देख सकते हैं कैसे हो रहा है इसलिए ही मैं पहले कोई भी डार्क पेंसिल इस्तेमाल नहीं कर रहा था क्योंकि डार्क पेंसिल इस्तेमाल करने से यह इरेजिंग नहीं होता फिर मेरे को जो हुआइट नार है या फिर हुआइट कालर एक्रेलिक कालर से यह करना पड़ता तो मैं इसलिए इसको नहीं किया था और अब देख सकते हैं थोड़ा स्टील का फिलिंग अब को आएगा तो 6-B पेंसिल लेके ही मैं और थोड़ा डार्क कर रहा हूँ अब यह जो 10-B पेंसिल है 10-B पेंसिल से मैं हाइलाइट कर रहा हूँ इस पोर्शन को यह जो पोर्शन है यह सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट पोर्शन है तो आप इसको ध्यान से देखिए मैं कैसे करके कर रहा हूँ जस्ट भार्टिकली आप लाइन कीजिए मैं जैसे करके कर रहा हूँ और थोड़ा गैप गैप करके आप यह पर उस भार्टिकल लाइन को दीजिए और इस पोर्शन पर पी थोड़ा डार्क होगा क्योंकि उसका सेडो जो है वो यह पर आएगा यहां पर मैं मोनो जीरो इरेजर इस्तेमाल कर रहा हूँ और जो भी मैं मेटरियल इहां पर इस्तेमाल कर रहा हूँ उसका लिंक मैं डेस्क्रिप्शन पर दे दिया तो आप उहां पर जाके चेक कर सकते हैं और उसका जो लिंक है वो आपको एमाजोन का पेज पर रिडाइरेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं और यह अभी फिंगर से मैं इसको थोड़ा स्मूद करने के कोसिस कर रहा हूँ आप देख सकते हैं स्मूद हो भी रहा है यहा के लिए मतलब आपके लिए यह बहुत ही ज्यादा हेल्फूल होगा आप खुद खुद से करने का कोशिश कीजिए और टीशू पेपार को इस्तेमाल कीजिए अगर नहीं है तो सिंपिल सा एक पेपार या फिर कॉटन लेके आप इस सेडिंग को आसानी से कर सकते हैं और यह मोनोजीरो इरेजर मैं जो इस्तेमाल कर रहा हूं यह भी अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंप्ली नोंडस्ट राबर का जो कॉर्णार है या फिर कोई भी इरेजर का कॉर्णार को इस्तेमाल करके आप उस सेडिंग को कर सकते हैं और यह जो मैं कर रहा हूँ यह एक सेड है सेडू है उस बोटुल का और बैक ग्राउंड पे वो दिखा रहा है थोड़ा-थोड़ा मैं टेन भी पेंसिल इस्तेमाल कर रहा हूँ और आभी टीशू पेपर को लेके थोड़ा बलार करने की कोशिस कर रहा हूँ तो यह इसको थोड़ा डार्क कर दिया हमें तो ठीक है इस वीडियो के लिए इतना ही थैंक्यू फॉर वाचिंग और रिसेंटली अपलोड़ेट वीडियो पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं